तो जैशीडा मेरे दोस्तों मेरा नाम है जै और मैं आइटी जोतुर में फाइनलेजर का स्टूडेंट हूँ तो यार इस वीडियो में बात करेंगे कि भाईया हमारे कॉलेज में कितने कितने लाग के पैकेज लगे है कौनसी कोंट सी कमपनी आई, क्या प्लेज़मेंट लगता भी है या नहीं लगता विद्धा नहीं लगता है क्या यह उतना ही लगता जितने प्राइवेट कॉलेज में लगता है तो इन सबी क्वेशन को हम क्लारीफाइ करेंगे तो शूरू करते हैं इस वीडियो को debbasikabngi यार हमारे जो अगर बात करूं 2023 के स्टैट्स की जो placement नहीं कौंसी कंपनीष आइब या आपके कॉललेज में पयार प्लेस्पेंड में में जातर मेजरली अगर हम बात करेंगे तो shortverts यिा कोई बहुत कम इस हम इस बात करेंगे इस बात करते हैं तो यार, first of all, हमारी जो कंपनी आई थी, वो आई थी, Trilogy Innovations, Coordination नाम से, आपने सुना होगा शायद, और उसके बाद कैसी-कैसी कंपनी आती है, अगर मैं National Offers की बात करूँ, तो Oracle कंपनी आई थी, बाकी एक स्टार्ट अप है, मेरा पशू नाम से, I think उसका थोड़ा दिले कर रख है, बट यार, वो कंपनी आई थी, for the placement purpose, and day 1, day 2, day 3 की काफी अच्छे ची कंपनी आई थी, तो, भाया, Microsoft वगएरा, Microsoft वगएरा कि अगर बात करें, तो, यार, Microsoft ने इस साल PPO दिया है, मतलब, वो placement के लिए तो नहीं आई थी, वो basically, last year, internship के लिए आई थी, and उस basis पे, जिन बच्चों ने अच्छा perform किया है, उन बच्चों को PPO यानि की pre-placement offer उन्होंने दिया है, वह कितने लाग का दिया है, तो, यार, Microsoft का जो package है, वो basically 53 lakhs का है, जितना हमारी knowledge में आया है, and वो CTC है, बाकी base जो है, इसमें से, आप निकाल सकते हैं, कि I think around 20 to 25 जो है, उनका base depending upon performance, यार, ऐसा होता है कि, यार, basically, कुछ student अच्छा perform करते है, तो Microsoft को ज्यादा package देती है, कुछ students अच्छा perform नहीं करते है, तो, थोड़ा सा कम मिलता है, तो, basically, यार, काफी सारी companies आई है, basically, अगर मैं बात करूँ, तो, 20 lakh plus base की company तो नहीं आई, बट 10 से 15 lakh base की company काफी आई ह तो, यार, 10 से 15 lakh base तो, मतलब, easily है, और बाकि जो CTC रहता है, वो around 20 lakhs के आसपास की companies तो, easily आपके पास आती है, and most of the students जो थे, वो CAC के जो ब्रांच के तो थे, वो almost place हो गए थे, अब भया, यार, दिक्कत यह आती है, कि, आपका जो, कुछ companies आती है, वो CGPay criteria लगा लगा ल आती है, जिससे कि, आपको सारी companies almost allow कर दे, बाकि जो अच्छे-ची companies होती है, वो जैसे Google बगारा हो गए, वो CGPay criteria कम लगाती है, वो knowledge को ज्यादा प्रेफर करती है, कि, भई, if you have knowledge, अगर आपके marks थोड़े से कम भी है, तो भी कोई बात नहीं, आप exam दीजिए, और exam को निक अगलॉर, अब यह बात कर लेते हैं कि, यार, on campus उन्होंने कितना package दिये, HDFC bank वालोंने कितना package दिये, so basically यार, अभी जो मेरे पास offer letter आया, उसमें around, जो CTC है, वो is around 22.5 lakhs, and guys, मैं यह कहना चाहता हूँ कि, जो जो भी मतलब मेरे बाद unplaced रह गे थे, उसके बाद भी companies आ र जैसे आपको पता है, आजकल इतने lay-off अगेरा हो रहे है, and काफी company, most of the company जो है, students को निकाल रहे है, employees को निकाल रहे है, कईयों का offer letter भी reject हो रहा है, तो basically यह रहता है कि, यार, आपको जो है, एक company ऐसी चाहिए होती, जो कि stable रहे, जो कि employee को निकाल लेना, इस समय, job security is the most priority, and उसी के लिए मैंने एक company choose करी है, HDFC bank, मुझे ऐसा लग रहे है, कि I think so, कि यह मेरे लिए stable है, बाकी देखा जाएगा जो होगा, so this was about my package, so guys, जो HDFC bank हमारे college में आई थी, वो basically दो रोल के लिए थी, एक तो होगे analyst, और एक होगे fully stack developer, so basically fully stack developer क्या होता है, एक तरीकी का software engineer होता ह और दूसरे रोल के लिए थी, analyst के लिए, भया, इन दोनों के package सेम थे गया, हान जी, बिल्कुल सेम package है, दोनों का 22.5 lakhs CTC है, इसके लवा थोड़ा सा international offers के बारे हम बताओ यार, जो Japanese वगरा company आई थी, तो यार कुछ examples में आगर बताओं, तो जैसे की हो गया, Rakuten हो गया, इ क्योंकि वहां की currency, जो है, Japan की currency क्या है, yen, so basically अगर मैं idea लगाओं, तो यार, उनका जो package होता है, वो convert हो के around 40 lakhs के असपस हादा है, CTC, Indian rupees में, and if I like break it down, तो base कितना आता है, बेस जो आता है, वो around 20 lakhs ही आता है, 20 lakh rupees, so basically यार, वहां की living condition है, वहां कितना पैसा खर्च होता है, रहने का, उसके according ये एक normal Indian package के around ही है, और बाकि यार, इनकी जो companies है, जैसे की Rakuten बगएरा है, वो पूरा, इनका travel का accommodation बगएरा, सब कुछ करती है, visa बगएरा का, सारा कुछ मिला के, जो CTC आता है, वो 40 आता है, and base आता है, वो 20 आता है, इसके अलबा बहां कुछ और companies के नाम इन रोल के लिए आ जाती थी, मतलब काफी सारी companies ऐसी है, जो की काफी रोल के लिए आई है, and but कुछ companies जो है, basically for finance purpose, for consulting purpose के लिए भी आई थी, जैसे की, कुछ companies के मैं आकर नाम बता हूँ, तो जैसे की Jio हो गया, Reliance Jio, and Reliance Jio तो नहीं कहेंगे, आजकर वो Jio Convert हो गया, and और यार 15-16 लाग का CTC रहता है, so यार ये चीज थी हमारे placement के बारे में, भया, अगर मान लो कोई बंदा unplaced रहता है, तो फिर वो क्या करें, so basically हमारा जो placement का जो first phase था, वो start हुआ था around first of December से, almost almost 60-70% बच्चे प्लेस हो गया था, कब तक? around January तक, है ना, उसके बाद जो है, February मे फरवरी में जो है, next phase दे स्टार्ट हुआ था, second phase, उसके बाद around around 40 students ने register किया था, for second phase, इससे यार ये identify होता है, कि almost almost सारे students प्लेस हो चुके है, या तो प्लेस हो चुके है, या फिर वो higher studies वगएर कर जाते हैं, MS वगएर के लिए, basically हमारे जो यहां पर IIT के students वगएर होते ह होते हैं, so वो यार बाहर जाके research वगएर करना जाते हैं, जैसे कि मेरे एक friend है, वो New York जा रहा है, तो काफी सारे जो दोस्त है, even वो New York जा रहे है, and New York University वगएर में जा रहे है, वो MS करने के लिए जा रहे है, ये जो है, कुछ students रहते हैं, वो जो की MS करने के लिए जाते है, बाकि यार कुछ students ऐसे हैं, जो की finance sector में जाना चाते हैं, कुछ students ऐसे हैं, जो की software engineering sector में जाना चाते हैं, जो basically most students जो हैं, वो software engineering में जाना चाते हैं, and जो mostly जो placed हुए है, 60-70% बच्चे वो software engineering के है, 20-30% बच्चे वो finance से related है, जैसे कि analyst वगएरा हो गया, और product manager वगएरा हो यह चीज़ें से related है, and बाकि जो students बचे हैं, वो या तो unplaced है, या फिर वो कोई gate की त्यारी कर रहा है, कोई mtech की preparation कर रहा है, कोई PhD करना चाता है, कोई PSU में जाना चाता है, so basically यार यही हमारा stats था, IIT जोतपुर के placement का stats, IIT जोतपुर के students का class 2023 के students का stats, मैंने आपको बदा सब्सक्राइगी, so this is all about the video, बाकि यार एक बर थोड़ा सा, माहोल बढ़िया हो रहा है, अपने college का थोड़ा सा आसपास का दिखा देते है, so यार अभी हम कहां खड़े हैं, अभी हम खड़े हैं, वो ही हमारा जो basically जो हमारा admin complex है, उसके पास हम खड़े है, यहाँ पर नाम basically यहाँ पर parade वगरा भी होती है, and सामने यार basically grounds है, और पीछे जो है, वो director का house है, campus काफी अच्छा लग रहा है, and काफी अच्छा campus तभी लग रहा है, क्योंकि काफी students placed हो है, उनके लिए भी अच्छा लगता है यार जो students placed हो है, बाकि पीछे यार वहाँ fountain है, और पीछे ब वीडियो में देखी रहा होगा, so इस वीडियो को यार एंड करते हैं, so आपने अगर वीडियो को देख लिए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, and thanks for watching, take care, and bye-bye.